मैं हूँ आपका Maths Mentor दुर्गेश्तिवारी और हम दो मिल रहे है अपने सांधा सीडिव चैनल RTA Academy यह एक ऐसा platform है जो आपको session 22 23 के लिए well prepare कर रहा है और इस समय तो class 12 की series चल रही है और आज हम भी start करने जाना है relation relation की बात करेंगे function यह एक दब last chapter रहा है वाकि हम पॉर्मस्ट कम्प्लीट कर चुके है वैसे है chapter number one कि हम भी last में कर रहा है उसका कोई issue नहीं है इसका वेड़ेस भी रहता है खी ठाक तो अम भी इसको इसलिए last में कर रहा है तो इस दिने relation हमको ने class 11th में भी पढ़ता है तेकि 11th में हमको ने types नहीं पढ़ेंगे तो आज हमको types भी पढ़ेंगे और relation होता क्या है और अब full detail में discussion भी करेंगे तो इसको start कर लेते हैं तो relation में हमको करेंगी क्या सबसे फ़ली बात तो यह है क्या ।2 non-empty set let कॉ और ऑर 2 non-empty set then capital R is set to be relation let A common B R to non-reputation then capital R is set to be relation if capital R for relation if A cross B subset then it is a relation if relation then A cross B subset A cross B we have to say the same element to relation from the same element here is not just just a set A is 1 3 5 and exit is 2 4 if I have to say that R is a b collection such that a is less than B is is small so if A cross B apply or A cross B apply what A cross B is 1,2 1,4 1,2 1,4 3,2 3,2 3,2 3,2 3,4 5,2 5,2 5,4 5,2 5,4 5,4 6,2 3,2 1,2 4,3 2,2 3,4 1,2 1,2 1,2 3,2 बिल्कुर आएका 3,4 5,5,5,4 नहीं आए अब आप देखे एक चीज़ यहां पर आपको देखने में लग रहा होगा है कि जो रिलेशन मैंने लिखा है R जो R आप देख रहा है इसके दर जिदने भी एलिमेंटम पूरे इसी सट से लिए गए एक रॉस पीस इसमें 6 एलिमेंटम जो 3 एलिमेंटम इसके अंदर है वो इसी से लिए गए हैं कहीं अलग से नहीं आए अब आपको मैंने रिखाल से इसमें चीज़ क्लियर होगी हो कि कहां से आपने इसको इसको कंसिलर किया है जब रिलेशन एक तरिके से एक क्रॉस बीजासर के सबसेट ही रुगा उससे ग्रेटर नहीं हो सकता तो जिरेशन के डेवी है कि और ये अर्वी दो और रेकसे हैं तो क्या बचल आ इसको हम है कैंगा डेलेशन कभ तो याइवक्रोन का सबसेट हो जाएगा अबीक आसे आपको आज से relationई ति तो definition है वो आपको समझ में आगे हो और कि आथे आए distinct relation आपको एल्येडे लेशन ना मिए दिखिया relation के तो type है वो होते जगली, free होते हैं वे निकली यह बोदा रेफ्लेक्सिव रेलेशन यह बोदा वारा सेमेट्रिटी रेलेशन और होता है ट्राजिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रि लेकिन वह हम लोग को बहुत जादा डिसक्स नहीं करना है नहीं उसकी क्वेस्टिन आपसे पूछे जाएंगे बिसिकली इन तीन से ही रिलेट्टे चीजे मिलेगी और अगर हम लोग इनको क्लब करते हैं अगर किसी बिस रिलेशन में तीनों प्रावबार्टी हो जाएंगे तो उसको इक्वेलेंस कहा जाता है तो अगर किस्टे पाइच जब सारी चीजे डिसक्स करेंगे सब के लिए एक अला के तक स्लाइट ली हुली है तो सब चीजे टेटल में आपको समझाएएंगे लिए कि रिफ्छल्क्यो यह होता है तो गर कि देटल हुली है मतलब उसको इस है कैसा है याने कि itself relation उसको क्या कहे सकते है। कि वो reflexive relation है। इसको repeated कैसे कियाते है इसको आप इस तरीके से रिखेते हैं। और अगर आप इसको किसी तरीके से दिखादें। कि a, a, v क्या है ? relations कि a, a, v कि जाता है इसलिये। तरीका और भी है। आप इसको ऐसे लिख सकते हैं अगर ए, भी से रिलेट कर रहा है और आप इस दिखा दिया कि ए क्छुथ से भी रिलेट कर रहा है तो आप इसको क्या कहते हैं कि ये reflexion है यानि कि itself relation ने कैसे ये फेलेट है तो जैसे एक लाइन ये लगा है और एक L1 यहία L2 है अगर L1 a line L2 line के parallel है तो आप यह कहा है कि L1 line अपने आपके प्राइले इसको हम वो कहते है itself relation अपने आप को कोई से डेक्ट अलाएन है तो बहुँ से तरह यहाएगा वो हो ही जाएगा connection को follow करेगा यह वे parallel तो भाई कोई कलएका अपके तुसलिया हम गया आँगे हमारे आज सेमेंट्रिक रिलेशन के रिलेशन स Czech स्मेंट्रिक रिलेट रिलेट आप चाहिए जीडर लगहां तो मिलेकर यदा होगा तो इससे ये ये रेलेशन कैसा होगा कि अगर A relate कर रहा है B से और अगर आप यह दिखा दे कि B भी relate कर रहा है A से तो वो कौन सा relation हो जाएगा? और इसको मैं अपनी यह simple language में अगर आप से यह हो तो आप इसको ऐसे समझे जैसे कहा जाए कि यह triangle ABC है यह क्या है triangle ABC है और यह triangle यह आपके सम्झे बना हुआ है PQR तो अगर मैं आप से यह triangle ABC है वो similar है triangle PQR के अगर triangle ABC हमारा PQR के similar है तो क्या PQR ABC के similar नहीं होगा? बिलकुल होगा मैं यह congruent है तो क्या PQR ABC के congruent है नहीं होगा? बिलकुल होगा तो जो symmetric वाला part है वो दूसरे वाले से भी खुझ का relation बनाना चाहिए जैसे अगर मैं यह कहूं 2,4 से divisible है तो क्या 4 भी 2 से divisible है नहीं है यानि कि यह symmetric relation नहीं symmetric relation का मतलब जो A का relation B के साथ है वही same revert भी होना चाहिए यानि कि B का relation भी A के साथ होना चाहिए यानि कि लिखने का जो तरीका है तो यह एक A कॉमा भी एगर relation है तो आपको यह सो करना होगा कि B कॉमा यह क्या हो जाएगा एक relation अगर आपने किसी तरीकिस को सो कर लिया तो आप दिखा देंगे कि वह एक क्या symmetric relation है चले आते हैं को next part यह आज मैं ट्रांगेटिव रिलेशन ट्रांगेटिव रिलेशन क्या होता है जैसे मालीचे कि अगर मैं आपसी कहूं कि A कॉमा भी एक relation है और B कॉमा भी एक relation है अगर A कॉमा भी एक relation है और B कॉमा भी एक relation है और अगर आपने किसी तरीकिस से यह दिखा दिया कि A कॉमा भी एक relation है कि रखे का सिसे एक रखे कर रहा है और भी रिलेट कर रहा है C से, क्या, A rate कर रहा है B से, B rate कर रहा है C से, और अगर आप इसको दिखाने में success हो गए, कि A rate कर रहा है C से, तो यह प्रूब हो गया, कि यह कैसा relation है, ट्रावडियो relation है, इस वोगर मैं एग्जाम्पल एक कंसेडर करूँ, तो आप दिए एक उग्जाम्पल आपको क्या आप यह जो यहां, आप उसको ही ले लो, यह L1 line है, यह L2 line है, आप लोगे L3 line, यह आपको के L3 line है धर मैं आपसे यह एक आपको कहौंँ मैं L1 L2 यह से parallel है, L1 लोगे to L2, और L2 parallel L3 कहें तो इन दोनों को अगर आप इन कंडूर करोगे तो 11 पार्ललर टो यह जट हमारा आज़े करें मतलब के तरह A, B relation है और B, C, B relation है और किसी तरीके से गर आपने यह दिखा दिया कि A, C, B का एक relation जिससे यह clarity आपको मिल जाएगी कि क्या होगा है, relation होगा आपको ट्रांजिट्व रिलेशन होगा, आज से एक चीज़ोर, number of reflection relation कैसे न करे जाते हैं, ट्रांजिट्व कैसे न करे जाते हैं, तो reflection तक कुछ फॉर्मोलेशन है तो भी आपको बलास में डिसकस करेंगे तो एक नया relation आगा, ट्रांजिट्व रिलेशन, यह कोई नया relation नहीं है, यह club करने पे नया relation बनाएं, जैसे कि कोई एक relation है, आपको एक question मिलें, question generally बुशेगा, proof that, so that this is an equivalence relation, तो equivalence relation का मतलब यह है, कि उसके अंदर यह property होगी, जो relation होगा, वो इस पास को सु करेगा कि वो reflexive होगी है, symmetric होगी है, और transitive होगी है, अगर कोई भी relation, reflexive, symmetric होगी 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 है, तो इसका मतलब यह है कि वो क्या है, equivalence relation, अब देखेगा, if if in any relation reflexive symmetric if in any relation, reflexive, symmetric and transitive to relation satisfy satisfy then that relation is called an बेलेशन इस कॉल्ड इक्री वैलेशन रिलेशन मतलब कि आप किसी भी रिलेशन में आप ये शो करने में सफ़क है कि आपको बेलेशन करना है इन तीन बातों के वह कि सब्डन, बेलेशन होना चाहिए और ऍरने चाहिए अगर आप नहीं किसी तरीके सी शुरू करती यही आपको दिखाना होता है वहाँ पर कि रिफ्लेक्शिव भी है सेमेट्रिक भी और ट्राजेट्टिव भी है तो आप चाहिए इन सब चीजों का है जितना भी है सब स्क्रीन सोटे सकते हैं यहाँ रिलेशन हमारा यह है टाइड़्टिव के बाद आगया हमारा र्istor, यह आगया Τाइड रिलेशन के बाद आगया हमारा हमारा यहां को ट्राजेटिव भी है तो पर छेंज कर देता हूँ ये इक्त्विवैलेंस है ये equivalence इसको heading में कर देना हूँ equivalence relation ऐसा एक्षी देखे नहीं निकल करके आई equivalence class वैसा है आपको definition इक्विये set of all elements of A related to an element small a जो की set A से ही लिया गया होगा और इस तरीके से represent उसको करें मेरी language में अगर आप समझें तो आप इस तरीके समझ सकते हैं collection of all those elements वो सारे element आपको लेने हैं और जिसकी भी equivalence class कुशी आती है वो उसी set का element होगा बाहर से नहीं आए जो तो आपको वो सारे element का collection करना है जो उस element के साथ जो दिया हुआ relation है उसको satisfy करें मतलब जो भी element आप मालने जो one है बन आप वो card and equivalence class मेरा आईए जो कि इस तरीके से represent करा जाएगा उसको तो वो जो one है वो उस set के जितने भी element के साथ जो relation दिया गया उसको satisfy कर रहा हुआ वो सारे element equivalence class के element और इसमें एक बहुत important बात से जो मैं लिखने जा रहा हूँ वो लिखेगा तो इक्रिवालेस class तो इक्रिवालेस class आइदर आइदेंटिकल और disjoint जो दो equivalence class में विटा आपकी वो या तो identical होगी या तो disjoint होगी disjoint का मतलब यह होता कुछ भी common नहीं है disjoint वोगर मैं simple लिखूँ इसका मतलब नहीं नहीं है मतलब कुछ भी common इसमें नहीं और identical का मतलब full set complete set same मतलब पोरा को पोरा सटेज होगा हो क्या होगा होगा same होगा और disjoint मतलब उसमें कुछ भी common नहीं तो इसलिए हम लोग आ जाते हैं कि कुछ questions भी मैंने ले रखें तो इस question करना ज़्यादा जरूरी है बिना question के तो नहीं बन पाया कुछ अब जैसे कि यह एक question है जैसे previous year में आया हुआ question है अब देखें कि बहुत बश्वड़ा question है solution हम लिए है so that relation on the set A x की जो value आपको 0 से 12 लेगी मतलब set A के अंदर जो element है वो कुछ इस तरीके से है 1, 2, 3, up to 12 यह integer उसका collection है जो की x से लगाता के 12 तो 0 भी है सो नहीं से तो 0 भी लिख देते है और r जो relation आपको दिया गया है वो A, B element का collection है such that इसके लिए कहा गया है कि mod of A minus B is multiple of 4 तो mod of A minus B है मुट्या है multiple of 4 है तो यह दिखाना होगा और इसके मात at last आपको question में equivalence class of 1 भी find करना है तो देखें आपको यह show करना है कि यह equivalence relation है तो equivalence relation अब तभी show कर पाएंगे तो आप किसी तरीके सी इसे लिखा दे कि यह जो दिया हुआ relation है reflexive भी है, symmetric भी है और tragedy भी है चलिए तो step आइस टेब इसको show करना है सबसे बले आएंगे आपको reflexive relation है reflexive relation के लिए आपके समझिए जैसे मैं यह आपसे कहूं कि जैसे मां लोग एक और एक relation है एक और एक relation है और अगर क्या relation कि mod of a minus b is multiple of four अब जैसे एक और एक relation है तो आप अगर किसी तरीके से दिखा दो कि a comma a b relation है तो पहले अभी मैं relation यहा पे लिखने नहीं जा रहा हूँ पहले आप 100 करो तो a comma a क्या होजेगा mod of a minus a जो क्यों क्या 0 तो 0 तो सब कही multiple हो जाते 0 into 4 तो लिखी सकते हो तो आप रिद्दूग it is multiple of four so a comma a is a relation एक होई क्या होगा relation hence reflexive hence reflection reflection के पाद आजागा symmetric reflection reflection के पाद आजागा symmetric नदीजे क्या आएगा symmetric माँ एक चीजे देऊ a comma b अगर एक relation है क्या condition निकल के आ रही mod of a minus b is multiple of 4 यह हमको question नदीया है अच्छी यह बताओ अगर हम mod mod को आप तरी के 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 यह सिखाए जाता है mod of b minus a mod of b minus a यह आप क्या लिख सकते हो अभी मैं इसको एक टेस कर देता हूँ फोड़े जाए पर लिए mod of b minus a से क्या में जाएगा mod of b minus a से आपको उस तरी के से आप एक सिखाए इसको minus a minus b का mod और कोई फर्क पड़ेगा नहीं तो आप इसको कहा दोगे it is multiple of it is multiple of 4 क्या है? 4 का multiple और 4 का multiple है यानि कि आप यह कह सकते है b, a is also a relation और अगर यह relation है hence symmetric hence symmetric हो जाए है अज़ इसको तकर हम बात करें transitive के लिए transitive अगर कोई छी जैसे 12 का multiple है तो उसमें 4 तो जरूर होगा definitely 7 कोई और number भी होगा 3 है जिसे मैं कहूं 24 24 का multiple है 24 का 4 तो है 7 में कोई और भी रंबा है तो यह से यह तो होगा है 7 में कोई दूशा नहीं करें और जब आफ mod कहीं से हटाते हैं तो 1 plus minus का sign आ जाता है तो जो की बनाएगा 4 lambda plus minus अच्छा अगर इसी में मैं आपसे कहूं कि B, C के एक relation है तो mod of B minus C equal to 4 mu यानि कि B minus C की value हो जाएगी plus minus 4 mu अगर मैं 1 of 2 को add करूं तो क्या मिले का B से भी cancel A minus C plus minus 4 lambda plus अच्छा इसी बताओ A, C को हम लोगे relation कब show कर भाएगे कि A, C की relation है जब आप ये show कर दें कि mod of A minus C 4 का multiple है अगर आपने ये show कर दिया तो इससे लिए clear हो जाएगा कि A, C का एक relation है अब अगर आप देखिए A minus C equal to plus minus 4 lambda plus mu यहाँ पे mod ले लिया जाए 4 lambda plus mu आप ये देखिए कि आपको 4 दिख रहा है 4 तो दिख रहा है अगर 4 दिख रहा है तो इससे ये clear है कि A, C b क्या है relation है वगर relation है तो इसका मतलब ये prove हो गया है Transitive और भी थोड़ी देर पहले इनने बस आपको बताया है कि अगर कोई भी relation reflexive भी है symmetric भी है Transitive भी है तो इसका मतलब ये है कि वो relation कैसा है equivalence relation यानि ये जो relation आप देखे रहे हैं इतना बड़ा ये equivalence relation भी बन चुका है क्यों? क्योंकि हमने इसमें proof कर दिया ये reflexive होगी है symmetric भी है Transitive होगी है ये दिखाना ही sufficient है कि ये equivalence relation है अचलिए अब आपको बात कर लेते हैं find the set of all elements of related to A अब ऐसे union relation जो 1 से relate कर रहे है तो ये तरीके से वो equivalence class ही होती है अब देखे हमें experience class of 1 बताना है तो मैंने का कुछ x रोन लेते हैं जो 1 के साथ relate कर रहे हैं जिसके हम लग क्या हो जाएग mod of x minus 1 is multiple of 4 mod of x minus 1 क्या हो जाएग multiple of 4 अब यहां से x आपको collect करने उपर स्टार्टिंग से यहां पुट देखे अब आप पुट करने के बाद गे देखे क्या यह 4 का multiple है की नहीं अब देखे क्या रहा है element जैसे 0 रखो तो 0 x से देखे रखना है तो 0 minus 1 1 1 तो 4 का multiple नहीं होता 1 रखो 1 minus 1 0 हाँ 0 हो जाएग 0 तो किसी का भी हो जाएगा इसी तरी के साब रखते चले जाओ अब मैं डारेट बना तो 5 रखो 5 minus 1 यानि की 4 4 तो हो जाएगा 4 का multiple 9 रखे एक्स के लिए 9 minus 1 9 minus 1 के आ जाएगा 8 8 4 का multiple होता ही है यानि की 9 हो जाएगा यानि की जो 1 की equivalence class है उसके अंदर जो element आये निकल करके वो आपके आए 1,5,9 अच्छ अगर आप किसी और element की मान्तों निकालेगा 2 की निकालेगा तो आपको देखने में यह लगेगा कि 2 की equivalence class और 1 equivalence class ने एक भी element same नहीं होगा मैंने equivalence class करते टाइम यापको detail में बता दिया था इस बात को कि 2 equivalence class either disjoint or identical या तो एक भी element नहीं होगा या तो पूरे पूरे element same होगा element same हुआ है यह बहुत important बाद इसको ध्यान करें गया एक last question और देखें यह हमो एक set दिया हुआ है set दिबात में बात कर लेगे हमें equivalence relation proof करना है mod of a minus b is even number हमें यह slow करना है देखे relation दिया गया है are a,b यह mod of a जुसको में थोड़ा serious करता हूं a,b और condition given at the mod of a minus b is n event number mod of a minus b क्या है एक even number तो even number का मतलब क्या हमें यह कह सकता हूं कि multiple of two या divisible by two तो यह से multiple one question क्या है तो यह से same as previous question की तरहिके हम भूब कर ले सबसे बहुत करता है reflexi होगी जैसे मालो आर एक relation है तो क्या condition है a,b एक relation है तो क्या condition आपको दी गई condition यह दी गई है कि mod of a minus b is n even number और mod of a minus b even number है तो आप क्या दिखाऊगे कि a,b है a,b को एक relation दिखाना है तो चरहा यहां में क्या लिखोगे a minus a और ही हो जागे जीरो जीरो जो पेटा even number होता ही है जीरो क्या और कैसा number है even number है कि नहीं बिल्कूल है तो आप दिखें यहां पर it is an even number और अगर यह even number है इसका मतलब यह हो गया कि a,b यह क्या है relation और अगर यह relation है तो आप यह भी कह सकते है hence reflexive यानि कि यह क्या है reflexive relation है अगर यह reflexive relation है तो आपको यह भी शो करना है तो यह है ट्राइटिव भी है symmetric भी है तो पहले आपको काते symmetric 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 relation symmetric relation क्या है जड़ा देख लिए एक बार जैसे हम उसे कहा गए कि a,b यह relation है तो क्या condition है mod of a minus b is n even number mod of a minus b कैसा नूंबर है even number तो ज़्यदा बी कॉमा ए के बारें बताओ तो बी कॉमा ए जब अब जब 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 ए कॉमा भी है तो आप mod of a minus b रिकते हम जब b कॉमा आपको mod of b minus से रिखा हँ और जब mod of b minus b को क्या है इसे रिखा दो là minus of a minus b और यह मंजाए जाए जाए कि मौड अफ ए माइनस भी है तब मौड अफ ए माइनस भी दिखा हुआ है फिर से वही तो चीज़ इसके लिकिन भाई आभी कि निए तो इसको यह कहेंगे कि एक इवन नमबर है एट इस एन इवन नमबर एट इस एन इवन नमबर है तो बी कॉमा ए इस अलसो और रिलेशन है तो आप दिखाने में कि एक इसा रिलेशन है तो आप दिखाने में आपको क्लियर हो क्या है एक एक रिलेशन है तो अगर बी कॉमा एक रिलेशन है यानि कि यह क्लियर हो क्या है कि एक इसा रिलेशन एक स्मेट्रिक रिलेशन है अगर बाब कर लेते हैं इसी में ट्राइटिव रिलेशन होगी है अजय एवन का मतलब multiple of 2 तो होता ही है यानि कि क्या हम लोग इसको ऐसे कह सकते हैं जैसे a, b एक relation है तो a minus b mod 2 का multiple होगा यानि कि मैंने इसको break कर गया 2 lambda है वो जहां से mod हटेगा वहाँ plus minus तो जरूर आएगा यानि कि a minus b equal to plus minus 2 lambda या अगया part होगा अगयर a, b relation है तो b, c भी एक relation होगा तो यह क्या बनेगा mod of b minus c equal to तो b minus c की जो value होगा है जैसे plus minus 2 mu या आगया second case तो first case आपको यह दिन क्या है second case अच्छे एक्षी ने बदाव a, c को relation हमको कब सो कर पाए याज़ी a, c relation है जब हम यह दिखा लें कि mod of a minus c क्या even number है तो आपको दो की इस दिन है जोनको दर add ओड़ा एक बार तो a minus c plus minus 2 lambda plus mu तो mod लगा दो 2 lambda plus mu तो it is an even number और अगर even number है यह clear हो गया a, c भी कहे relation है यानि कि यह भी clear हो गया कि यह कैसा number है यानि कि यह transitive हो गया अथा इक सी रता हो reflexive हो भी है, symmetric हो भी है, triangular हो भी है अगर तीनो हो है इसका मतलब यही तो हुआ यह equalized relation है हम बड़े अच्छे से लिखन गया आप इसको hence it is an तो मेरे ख्याल से आज जितना भी हमोगर पाढ़ किया है relation का सारे type C के हमोगर reflexive क्या होता है, symmetric क्या होता, transitive क्या होता है two questions भी किया है लगिन अभी questions sufficient नहीं है अभी एक lecture इसमें हम लोग और करेगी इसमें बहुत सारे question होगे तो कि previous year के होगे जितना भी हमोगो variation होता है question को उस सारे हमोग discuss करेगी सब कुछ आपको यहीं मिलेगा मैं हूँ आपका math matter दुर्गेस दिवाई और अपने channel करने में RT Academy यहाँ आपको सारे content मिलेगे सारे core subject है physics है, chemistry है biology students के biology वैवेपल session 22, 23 में जितना sufficient है reduce है सब कुछ आपको यहीं मिलेगा आपको कखी ओपुछ करने की जरूदा नहीं पस हमारे YouTube channel को प्रॉपर तरीके से पुरी playlist बनी हुई एक बार revise करते हैं और जो लोग देख चुके बहुत अच्छी बात तो करना काई आपको अपको फर्स्ट आम वीडियो को बाच करें प्लीज सेर करें और सब्स्प्राइब जरूद कर ले तो आज के लिए इतना ही मिलेंगा अपने नेक्स वीडियो में तब तर के लिए बाई